Hello dear modern stars. Hope you all are fit and fine and enjoying your study at home with your parents. Student, today I am starting new exercise that is exercise number 5 8.1. Student first question में आपको क्या करना है in different type of angles को देखना है और उन्हें आइडेंटिफाई करके उनके नेम को राइट करना है। तो मैंने आपको डिफरेंट टाइप ऑफ एंगल समझाया था, तो आपको यहाँ पे क्या करना है, नेम राइट करना है। तो आप बताइए ये एंगल कौन सी हो सकती है। आप इसे मेज़र भी करके देख सकते हैं और देखने में भी लग रहा है कि ये 90 से लेस है। तो जो एंगल 90 से लेस होती है उसे कौन सी एंगल बोलते हैं, उसे बोलते हैं अक्यूट एंगल। ठीक है, तो ये हो गई अक्यूट एंगल। आप यहाँ पे राइट कर देंगे अक्यूट एंगल। चलिए राइट कर लिया। नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट ये क्या है, ये 90 आपको दिख ही रहा है, तो ये कौन सा हो जाएगा, राइट एंगल। इसका नेम आप क्या राइट करेंगे, राइट एंगल। क्लियर। अब ये देखिए ये 90 से ग्रेटर लग रहा है, जो 90 से ग्रेटर होता है उसे क्या बोलते हैं, ऑब्ट्यूस एंगल। तो इसका नेम क्या राइट करेंगे आप, ऑब्ट्यूस एंगल। ठीक है, ये हो जाएगा ऑब्ट्यूस एंगल। अब नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट, यहाँ पे डी, ये बिल्कुल स्ट्रेट लाइन है, तो ये क्या हो जाएगा, स्ट्रेट एंगल। यहाँ पे क्या राइट करेंगे आप लोग, स्ट्रेट एंगल हो जाएगा ये। क्लियर हो रहा है ना सभी को, ये स्ट्रेट एंगल हो गया। नेक्स्ट देखिए स्टूडेंट, अब ये क्या हो रहा है, 180 से ग्रेटर हो जा रहा है, तो इसे क्या कहेंगे, रिफ्लेक्स एंगल। क्या नेम होगा इसका, रिफ्लेक्स एंगल। ये आप राइट करेंगे यहाँ पे रिफ्लेक्स एंगल। क्लियर हुआ। अब देखिए यहाँ पर ये एक पॉइंट है और इसके अराउंड अराउंड में ये पूरे सर्कल कंप्लीट हो रहा है। तो एक पॉइंट के पास कितने एंगल होते हैं, 360, और इसे क्या बोलते हैं, होल एंगल। तो इसे क्या बोलेंगे, होल एंगल। क्लियर हुआ, ये तो नेम हो गया। अब चलिए नेक्स्ट पेज पर मूव करते हैं। यहाँ क्या करना है, प्रॉब्लम नंबर सेकंड में स्टूडेंट यहाँ पर आपको एक प्रोटेक्टर लेना है और उस प्रोटेक्टर से इसको मेज़र करके राइट करना है इस तरह से। इसे बोलते हैं प्रोटेक्टर। देख रहे हैं बुक में इसे, इसे प्रोटेक्टर कहते हैं। आप इस प्रोटेक्टर को लेंगे और क्या करेंगे, जो ये बीच में देखिए यहाँ पे बीच में जो ये पॉइंट होती है, ये ये पॉइंट वाली जो लाइन होती है, इसको आप क्या करेंगे, उस एंगल पर पुट करेंगे।
ये वाली पॉइंट बिल्कुल सेंटर पे मिलनी चाहिए। और फिर जो ये लाइन जहाँ पर जाकर जिस भी नंबर को ये लाइन टच कर रही होगी, जिस नंबर से जा रही होगी, उतना ही उस एंगल की वैल्यू हो जाएगी, ठीक है? तो इसी तरह से आप प्रोटेक्टर लेकर यहाँ पे मेज़रमेंट करके इन सभी एंगल्स की वैल्यू आप सेल्फ राइट करेंगे। तो ये दोनों ही आपका बुक वर्क है, आप इन दोनों ही वर्क को बुक में करेंगे। Now student, it's enough for today, we will meet once again in new video with new topic.